नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको सर्दियों में मछली खाने के कुछ फायदों के बारे में बताएंगे। मछली बहुत ही पौष्टिक होती है और इसमें उच्च गुणवत्ता वाले प्रोटीन, आयोडीन, खनिज और विटामिन्स होते हैं जो बाकी के खाने की चीज़ों में नहीं मिल पाता है, इसलिए इसे ठंडियों में नियमित रूप से खाना चाहिए। 100 ग्राम मछली में 116 कैलोरी, 3 ग्राम वसा और 20 ग्राम प्रोटीन होता है। ट्यूना फिश में 109 कैलोरी, 1 ग्राम से कम वसा और 24 ग्राम प्रोटीन पाया जाता है। साथ ही किसी भी प्रकार की मछली में omega 3 fatty acid, vitamin D और बी टू बी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जिससे आप कई बीमारियों से बचे रहते हैं। मछली को नाश्ते या दोपहर के समय खाना ज़्यादा फायदेमंद होता है, क्योंकि इससे इसे डाइजेस्ट करने में आसानी हो जाती है। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं कि सर्दियों में इसका सेवन करने से आपको क्या-क्या फ़ायदे मिल सकते हैं। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, मछली का सेवन करने से दिमाग तेज होता है, साथ ही इससे मानसिक विकार और अल्जाइमर का खतरा भी कम हो जाता है। इसके अलावा इसमें मौजूद प्रोटीन से मस्तिष्क की नई कोशिकाओं का निर्माण होता है, जिससे स्मरण शक्ति बढ़ती है। लो कैलोरी फूड होने के कारण इसका सेवन कोलेस्ट्रॉल लेवल को कंट्रोल में रखता है, जिससे दिल की बीमारियों का खतरा काफ़ी हद तक कम हो जाता है। वहीं हार्ट पेशेंट्स के लिए मछली का सेवन बहुत ही फायदेमंद माना जाता है। सर्दियों में अक्सर विंटर ब्लूज, जो कि एक तरह का डिप्रेशन होता है, की समस्या दिखती है, मगर इसका सेवन दिमाग में अच्छे केमिकल्स को रिलीज करता है, जिससे आप इस प्रॉब्लम से बचे रहते हैं। वहीं इसका सेवन ठंड में होने वाली सर्दी खांसी, जुकाम, बुखार और बैक्टीरियल इन्फेक्शन से भी बचाव करता है। सर्दियों में ठंडी हवा के कारण घुटनों, मांसपेशियों और गठिए का दर्द होने लगता है। ऐसे में दोस्तों, हफ्ते में 1 से 2 बार मछली का सेवन जरूर कीजिए। इससे दर्द के साथ-साथ शरीर में सूजन की समस्या भी नहीं आएगी।
विटामिन ए के कारण मछली का सेवन आँखों के लिए भी फायदेमंद होता है। मछली खाने से आँखों की रोशनी बढ़ती है और साथ ही मोतियाबिंद व आँखों में सूखेपन जैसी समस्याएं भी नहीं होती हैं। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।